हेलो गाईज, वेलकम बैक टो यूटूब चैनल SKM इस्टड़ी अवे आप सक्सेच, मैं हूँ आपका एजुकेटर सियो मिस्रा, आपका स्वागत है आपके अपनी यूटूब चैनल SKM इस्टड़ी पर, यहाँ पे लेकर आए हैं क्लाश 12 हिंदी की कॉपी और बोर्ड का पे पर है, देख सकते हैं पुरा-पुरा क्यूस्टन्स है, ठीन दोजार पचीस के लिए आने वाला, और यहाँ पे पूरी बोर्ड की कॉपी एकदम एक-एक सब्दों में लिखी गई है, तो आपको बिल्कुल चिंता नहीं करना है, आप सबसे पहले चैनल पे नहीं हैं, तो आप से रिक्वेस्ट है कि चैनल को क्या कर लेंगे, आप लोग सब्सक्राइब कर लेंगे, क्या कर लेंगे सर सब्सक्राइब करके सेयर कर लेंगे, ताकि आपके पास जितनी भी वीडियो लेकर आऊं, वो आप तक तुरंत क्या रहे, पहुंचती रहे, ठीके न, चलिए य यहाँ पे आपका बार कोड रहेगा ठीक है न, फिर यहाँ पे आपको कुछ चीजे भरनी रहेगी जैसे कि यहाँ पे सीधा बोलाए कि परिखार्थी उत्तर पुक्ष्टिका किसी भी भाग में अपना नाम नहीं भरेंगे ना लिखिएंगे ना आपको भरनने की जरूत है, पिर यहां पर दिया हुआ है कि किंद्राधक्षियों का छिर्चकों को यह अधिकार होगा कि वे परिशत की परिक्षा में सम्मलित होने वाले परिच्छार्ति एक तलासी ले सकते हैं। प्रिक्षार्ति का अग्रमांक सब्दों में आप भनना रहेगा। को सब्दों में एक एक करके डाल देंगे कोई दिक्कत यहां तक नहीं होनी चाहिए पेपर की बात करें सर पेपर आपका इसी प्रकार से रहने वाला है उपर अनुकुरमांग नाम भरना रहेगा यहां पर प्रिष्टुक संख्या दी रहे है कोई दिक्कत नहीं यहां पर रहे हैं आपको प्रष्ट पढ़ने की नीधायत रहेंगे और उस प्रश्ट पत्र में धो खंड रहेंगे दोनों खंडू ofश्रिपश्ण का उत्तर देना चाहे आप पीछे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे खंडख लिखा हुआ है जिस खंडख आपको उत्तर देना है आप सबसे पहलो उस खंडख को यहाँ पे लिख लेंगे फिर उसके बाद दूसरा यहां पर चालू हो गया है, तो सबसे पहला अगर आप देना चाहते हैं, तो आप यहां लिख सकते हैं, प्रशुत्तर संख्या पहले का कह, अब पहले का कह क्या है, खड़ी बोली की प्रथम का दिरचना किसे माना जाता है, चंद चंद बर्नन की महि अगर आप लिखना चाहते हैं, तो डारेक्ट आप एंसर लिख सकते हैं, प्रशुत्तर संख्या पहले का कह, यह एंसर है, अगर मालीज आपको कॉपी भरना है, कई बच्च ऐसे होते हैं, जिनको कॉपी भरना होता है, गुर्दों हम कॉपी भरेंगे, ठीक है न, तो ठीक ह न, आप यहाँपे प्रशन लिखेंगे, चारओ आपसन भी लिखेंगे, और फिर यहाँपे आप उत्तर मिलिखे देंगे, जैसे इसका उत्तर क्या है, खड़ी बोली, कि प्र्थम गद्रचना चंदचंदब, चंदचंदबरनल की महीमहा है, तो आप इसको लिखेंगे, उ यहां पे इसका इंसर क्या है आप पे हिंदी प्रदीप के संपादक बालखिष्ट भटे हैं तो यहां पे दिख्या गया है। बाबुगलाबराय की आत्मकता है कौन सी है तो मेरी असफलता है बाबुगलाबराय की आत्मकता है यहां पे इसको उतारा गया है यहां पे पहले का घह है यहां पे अतीत के चलचित्र की स्विधा की रचना है अतीत के चलचित्र की स्विधा की रचना है संसिस्मरण है तो य कसा उसके बाद देखेंगे हैं पहले का यह क्राई चा को नहीं अ साइब लिखेंगा तो कोई दिक्कत नहीं होगी एक बी नमबर आपका कटने वाला बहुत बच्चे कहतें गुर्देव हम तो प्रश्ण और चारो आफसन लिग रहे नंबर कड़ जाए का नहीं कटेगा बिल्कुल भी नहीं कटेगा उसके बाद यहां पर देखेंगे दुसरे का हरी घास पर छणफर की रचनाकार कौन है भवानी मिस्र बालकिष्ण सर्मानव रामीन अग्यां यहां पृर, प्रक्रायर श्रमान की रहे नविति का मुएघी कर नहीं है कौन है चुम्टे चुप्ते, चुप्ति, प्रैप्रवाश्ज, роб लिखा गया दूसरे का इंसर यहां पे है चारो आपसन फिर इंसर अच्छा इस प्रकार से लिखेंगे ना तो कॉपी भरेगी और examiner के उपर एक अच्छा प्रभाव पढ़ता है आपको बता है इसका एक अलग ही प्रभाव रहता है अगर आप इस प्रकार से कॉपी को लिखत दूसरा सब तक कवी कोन है तो दूसरे सब तक जो कवी है वो भवावनी परशाद मिशसरे हैं ठीक ना तो यह हो गया अब यह हमारा क्या हो गया सर जी यह तो हमारा objective हो गया खिकर अब हम आज आएंगे प्र मो अच्छ अगर माल लिज़े आपके पास टाइम है कौपी भरना चाहते हैं तो आप डारेक्ट क्या गर सकते हैं कि बढ़ियापुरे गद्यांस को उतार दीजिए उसके बाद इसके चारों क्योश्चन को उतार दीजिए अगर आपके पास टाइम है तो नहीं है तो सिधा पर अगर दालिए फिर जो गद्यांस आप लिखना चाहती है उसका शुरू का फिलाष्ट का डाट डाट करके यहां पर डाल दीजिए और उसके बाद उसके चारों इंसर यहां पर लिख देंगे इसके चारों इंसर अब देखेगा अब उत्तर लिख रहे हैं आपे पहला यहा हम इंसर कैसे लिखेंगे क्योंकि जब इसको आप पढ़ेंगे तो आपको इसी में इंसर मिल जाएगा देखे धरती माता कोक में जो मुले नहीं दिया भरी है जिनके कार वह सुंधरा क्या लाती है इसी चीज़ को यहां पर छापा गया है कुछ एक्ट्रा अलक सी दिमाग उसके बाद यहां पर पृत्वी की देह को किसने सजा रहा मुलब सजाया वारा है तो पृत्रवी की देह को पहाडों से बहने वाले नदियों के साथ बहाकर लाने वाली उपजाय मिट्टी और धरती पर उगने वाले सुंधर वीच्छी यह सभी वस्तवे धरती को सजाया पहाड को किस ने पीसा है तो पहाड को दिनराथ बहने वाली नदीयों ने पीसा है ऐसी आपको करना है, तो यह आपका 10 नवर बिल्कुल यहाँ पक्का हो गया। उसके बाद आपका आजाता है कि परशोत्तर संख्या चोठा है पद्यांस, गद्यांस बाद पद्यांस की नवर का 10 नवर का आएगा? चले देखते हैं कि पध्यांसर कैसे लिखना है हर एक Quesn को यहाँ पर solve किया है मैंने फिर यहाँ पर आपका चोथा वाला आ जायाँगा आपका पध्यांस अब इसमें दो पध्यांस है आप यह वाला करना चाहते है जल पंजर गत अब अरे अधीर अभागे से लेकर कहां तक है आपके कहे क्यों न चूके या फिर आप यह करना चाहते है नील परिधान भी सुखमार से लेकर दिखाई देता हो छविदा जो आप करना चाहते हैं आप यहाँ पर लिख दीजिए उसके बाद आप क्योश्चन इंसर लिखते हैं विचले जाए कोई दिक्कत ने सबसे पहला इन होने दिया है क्योश्चन कि उपरिध पद्यांस के सीर्षक और कवी का नामों लिखेजी ठीक है ना उसके बाद अगला यहाँ पर क्योश्चन क्या है सर जी अगला यहाँ पर क्योश्चन है रे खांकित पंक्तियों की व्याख्या किजिए कहां से कहां तक खिला हो जेओ बिजली का फूल मेगबन बीच गुलाबी रंग अब यहाँ पे इसका मतलब क्या है रिखांकिन पंक्तियों में रच्राकान नाइक्या सुर्धाका अनुपम सौंदरे वरनन करते हुए लिखता है कि नाइक्या के मादक अंगों की आभादे कर ऐसा प्रतीत होता है कि मानो बादलों के मध्य से गुलावी रंकी आभाब वाली बिजली का फुल खिल रहा हो उसके बाद है आपे मेग बन बीच में कौन सा अलंकार है सर तो मेग बन बीच में जो है उपमा अलंकार है उसके बाद घवाला परशन है आपे कि प्रस्तुत पद्याज में नाइक्या की मुक्य तुलना किसे की गई है तो प्रस्तुत पद्या जो अर्थ हो जाएगा वो केसों के बीच घिरा सुंदर मैं मुखमंडल अर्था सुंदर छवी है उसके बाद यहां पर आपका पांच का का आएगा क्या है यहां पर निम्खित में से किसी एक लेखा का साहितिक परचे देते हैं उनकी प्रमुकृतियों का नामोले किजिए अ कि मिसायल मैन के रुप में भारती जनता समय समस्त विस्व में लोगप्री भारत के पूर्राष्पति डॉक्टर एपीज अब्डुल कलाम का जन 15 अक्टूबर 1931 को धनलव कोडी नामक गाउं में रामेशोर से जूड़कर तदंतर इसरों के मुख वैग्यान के तोर पर भारत को परमाण सक्ती की तोर पर विक्सित किया इतने महत्यपूर बदों पर रहते हुए भी अपने प्रेयरक प्रसंगुत अथा वैग्यानिक दिश्कोड़ों के भावी पेड़ी खास कर बच्चुक साधा करने का समय दे वे निकाल निया करते थे और ऐसे 27 जुलाई 2015 को भारती प्रभंदन संस्थान सिलांग में एक वैख्यान के दोरान हिद्या घ्यास उनकी मृत्त हो गई फिर उनकी जो आपको रशनाय लिखनाय लिख सकते हैं इंडिया 2020, a vision for new millennium, wings of fire, an autobiography, ignite minds, analyzing the power within Indian आरोहन प्रमुक स्वामी जी के साथ मेरा ध्यात्मिक सफर कलाम की प्रेंडा ध्याक करतियां हैं और कलाम उच्चकोड के वैग्यानिक लोग प्री राश्पती प्रेंडा ध्याक वैक्तित तो मानव ताग पुझायरे दता भारती युगाव के हिर्दै के सम्राड थी ये डारेक्ट यहां पर आप क्या करदेंगे सर मिंसन करदेंगे उसके बाद आप इधर देखेंगे तो फिर एक लेखक के बाद क्या आएंगे सर कवी आएंगे अब देखे कवी कौन है सर जी कवी है यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा मैंने एक छे सौल्ब किया टेंसन मद लेना जैस देखे आप पे निम्खित में से एक कवी का साहितिक परचे देते हुए उनकी प्रहुग रचनाओ का उले कीजिए अधिक्तम सब्द असी सब्दों निम्खित में से किसी एक कवी का साहितिक परचे देते हुए इनकी प्रहुग रचनाओ को लेकिजिए तीन ट्रू है तो मैंने आप सुमित्रा नंदन पंद का बढ़िया है उपर डाल देजेगा प्रशुत्तर संख्या पाच ठीके ना जैसे मैं दिया हुआ प्रशुत्तर दोनों उतार सकते कोई दिक्कत नहीं टाइम है तो उतारिये नहीं टाइम है तो लिखते जाईएगा प्रगती कि सुकुमार कभी सुमित्रा नंदन पंद का जन्म उत्तरा खंड के कुमायू प्रांत के कौसानी नामगराम में सन 1922 में हुआ था बचपन से ही कभी हिर्दे स स्मित्रा नंदन पंत ने उच्च सिच्चा के लिए प्रयागराज का रुक किया और इसे ही अपनी कर्म अस्थली भी बनाया। सन 1977 में प्रक्ती का ची 13 साहित्यकार सर्गधाम को कूच कर गया और कला और बुढ़ाचान चीतंबरा लोकायतन वीड़ा गरंथी पल्लव गुंजन युगांत ग्राम में इत्याद कभी कृतियों की रशनाकार पंत ने प्रक्ती के मानवी करन को अपने स्रीजन में सहचरी बनाया और पंत का कावे प्रक्ती मानवता वाद तथा अंत चेतनावास से प्रभावित है पंत जी की कृतियों में इस थूल के विरुद्ध सुच के विरुद्धों का चिंत्रमई भासा के साथ अस्थान प्राप्त है ठीक ना इसको कर सकते उसके बाद आपको प्रशुत् असी सब्दों इंसर देना है तो यहाप इस प्रकार से आप इसको लिख सकते हैं बहुत सिंपल है मैंने पढ़ा भी दिया है मैं लिंक डिस्क्रिप्सन बॉक्स के अंदर डाल देना उसके बाद प्रशुत्तर संख्या साथ अच्छ रहेगा साथ क्या देखेगा यहाप ए सौपडित खंड कावी के अधार पर किसी एक खंड के एक प्रश्का उत्तर दीजिए यह खंड कावे पांच नंबर का आएगा आपके हर जिले के अनुसार रहेगा अलग अलग जिले से रहेगा जैसे मुक्तियग है रस्मी रती है त्याग पती है आलोग बृत्त है फिर आ आप अपने अनुसार इसको लिखेंगे आप अपने जिले के अनुसार यही मत छाप दीजीगा ठीन हर जिले का अलग अलग खंड कावे है तो आप अपने जिले के खंड कावी के अनुसार करेंगे उसके बाद खंड क्ख की यहां पर सुरुवात होती है जो खंड क्ख की प्रसुत्तर संख्याप डालिएगा उसके बाद जो भी आपको देना जैसे यहां पर मैंने इसका इंसर दिया है महा पूर्शाह लौलिक प्रलोब ने बद्धा को हम लोग नात्यजत तक हमने इसका इंसर दिया तो आप इसका उतारिए फिर इसका संदर्व लिखे प्रस्तु पूरुसांसकारिक प्रलोभा में फसकर अपने निश्चित लक्ष से कभी भी भ्रष्ट नहीं होते देश की सेवा में अनुरक्त यह यूवक उच्च नयाले की सीमा मेनर है सका पंडित मोतिलाल नहरू लाला लाच पत्राय आदि अन्य राष्टी नाईका के साथ वह भी द इसके सुतंता संग्राम में उतर पड़े दिल्ली में कांग्रेश के तीसहमें अधिवेशन में इन्होंने अध्यक्ष को सुसूभीत किया और रॉलेट एक्ट के विरोध में इसके उजस्वी भासट को सुनकर अंग्रेज सासक भैवीत हो गए और बहुत बार जेल में जान दिए इसलोग में से किसी एक का संधर्व सैथ हिंदिया नवात करीए आप दो है एक यह है विध्या विवादाया से लेकर चरचणाया तक है जयन तो यहां पे विध्या वाला दिया गया है इंसर तो बढ़िया इसको उतार लेजीए पर इसका संधर्व लिख़े और हिंद होती है इसके बिप्रिबरी सज्जन की विध्या घ्ञान के लिए धन दान के लिए और सक्ति दूसरों की रक्षा के लिए होती है फिर यहां शी महावरे रिखर वाक्षा के है अपने पाईरोपडख्राने व घराइगणी, किसी येक काा इंसर देना तो किसी एक काइंसर दिया गया आप एक कवाले का अपने पैरोपर खड़ा हो ना यानि कि अमीज से परेकाम करना ठीक न अर्थात राम माता पिता बहुत खुश है क्योंकि राम की नोकरी पाकर वो पैरोपर खड़ा हो गया उसके बाद यह आठ जो प्रसुत्तर संख्या दस क्या आपर जिन करके के का होता है है अँगा है न के यहां पर देखें दो अर्थ लिगना है मतलब कि हैं तीन दीए है अच्छत कर और दीजेए तो अच्छत का यहां इसको यहां पर इंसर मेंने करवा दिया अगला आप नीचे देखेंगे तो आपका जो प्रश्ना है गवाएगा तो बस ऑब्जेक्टिव तरह इसको भी आप उतार आगे आप देख सकते हैं यह प्रश्ण इसका इंसर यह प्रश्ण घ्रिणा की योग इसका इंसर यहां पर घ्रिणाइस पद हो जाएगा पर यहां पर सुद्ध असुद्ध वाला है क्या है सुद्ध असुद्ध वाला है निमखित में से दो आक्यों को सुद्ध करके लिखना है यहां पर कितने सर दिये हैं तीन दिये हैं कितने दिये हैं किसी एक को लिखना है जैसे महादेवी विद्यान का वित्रित है मैं भोजन कर लिया हूँ किर्पिया मेरे सामान पर निगाह रखने क्रिपा करें तुम मेरे से मत बोलो तेहां पर चार है तेहां पर दो का इन्होंने अंसर दिया है ठीक ना पिर रस छंदलंकार है देख सकते हैं यहां पर बारग क क करूंडस अथवाहासर का इस्थाय भाव के साथ उध भासा सोग नाम कस्ताय भाव अनुभाव और संचारी भाव के संयोग से कवन रस्कुत पत्तियों ते उधान के लिए विरिश्तित नपका कोई को ना मेरा न कभी अपना होना परिचय इतिना इतिहास यही उमडी कल थी मिट आज चलिए उसके बाद दुसरे का ख है यहां प गुण, वसमान धर्म के कारण समानता दिखाए जाती है तो वहां पे उपमा अलंकार होता है उधान के लिए हरी पद को मल कमन यानि हरी के पद जो है पैर जो है को मल के समान क्या है को मन है अगला यहां पर गवाला है bạnई गंडलीया चंद का उधान लिखे तो यहां पे पर प्राप्त के लिए एक आवेदन पत्र लिखिये था नगर में अपने मुहले की नालियों को साप करने के लिए प्राप्त के लिए प्राप्त के लिए प्राप्त के लिए आवेदन पत्र लिखिये था निवेदन है कि मैं एक सिच्छित विरोजगार युवक हूँ सुरजगार है तु अपने निवास च्छित्र में पूस्तक एवं लेखन सामगे दुकान खोलने का इच्चुक हूँ इस संबंद में आपके बैंक द्वारा जारी सभी दीशा ने दोसु का पालन करते हुए मैंने सभी आवस्य कागजाद इस आवेदन पत्र में साथ सगलन कर दिया है तो आपसे प्रातना है कि आवेदन पत्र पर साहन बहुत विचार करते हूँ मुझे यथासी ग्रजीन प्रदान करने क्रिपा करें फिर भवदी अवस्य फिर सगलंगन आप लिख देंगे फिर यहां पर आपका लास्ट बाला जो आएगा वह सरी आपका क्या आएगा निवंद लेखन जी हां पांच निवंद चार निवंद हैं यहां पर मेरे प्री कवी पर तो किसी है कवी के बारे मिलिख दीजेगा बढ़िया प्रस्ताओना डालेगा मालिक तुलसी दास जी के बारे मिलिख देना है पर इनके क्या क्या रचना आए पर इनके महत्त तो क्या बस दैट-शिट हो गया काम खतम यही सरी आपका क्या है हिंदी की बोड की बस यही करना है और आपको कुछ भी नहीं करना है आराम से पूरा आपको नंबर मिलेगा यह मेरी ग्यारेंटी है ऐसी वीडियो चाहिए तो प्लीज यार चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें क्योंकि बोड परिच्छा दो जब 25 की ताहरी बहतरिन तरीके से सब्सक्राइब करा रहा है आप चैनल से जरूर जुड़े ओके दूस्तों थैंकि जेंद टेक केर बाबाए